मैं आज आपको एक ऐसा मेथड बताऊंगा, अगर आपने इसको अपनी प्रिपरेशन में अप्लाई कर दिया, अपने रूटीन में आपने इसको अगर ऐड कर दिया, मैं गारंटी के साथ कह रहा हूं कि एक हफ्ते में आपको चेंज दिखेगा, ठीक है। एक हफ्ते में आपको चेंज दिखेगा और आपको सिर्फ मुझे एक घंटा देना है। मैं आपको एक ऐसी एक्टिविटी बताऊंगा, एक ऐसा तरीका बताऊंगा जो आपने सिर्फ एक घंटा चाहिए मुझे आपका। आप पूरे दिन भर में जो भी प्रिपरेशन कर रहे हो, जो भी पढ़ रहे हो, वो आपकी चॉइस है। आठ घंटे, छः घंटे, चार घंटे, जो मर्जी करो, लेकिन मैं सिर्फ एक घंटा आपसे डिमांड कर रहा हूं और एक घंटे में मैं आपको बताऊंगा कि करना क्या है। बस आप इस चीज़ को रेगुलरली करो टिल योर प्रीलिम्स। मैं गारंटी के साथ कह रहा हूं कि एक हफ्ते में, सिर्फ एक हफ्ते में आपको चेंज दिखेगा और जो आपका कॉन्फिडेंस है वो बूस्ट हो जाएगा। और वो क्या है मैं आपको बताता हूं, ठीक है। इस वीडियो को प्लीज़ पूरा ध्यान से देखिएगा, क्योंकि वही है यार, अगर आप नहीं देखोगे तो मुझे लगता है आपका लॉस है। और गारंटी के साथ मैं कहता हूं, ये वीडियो देखने के बाद अगर आपको लगता है ना कि नहीं यार ये फालतू की एक्टिविटी है, तो अनसब्सक्राइब कर देना, ओपनली बोल रहा हूँ, अनसब्सक्राइब कर देना, क्योंकि जो चीज़ मैं बनाता हूँ बहुत ही प्रैक्टिकल वे में मैं चीज़ों को बनाता हूँ। और ट्रस्ट मी, सिर्फ एक घंटा मैं मांग रहा हूँ और एक घंटे से आपकी प्रिपरेशन एकदम चेंज हो जाएगी। और ये मेथड आज तक ना किसी ने पहले आपको बताया होगा और ना ये एक मेथड आज के बाद तो शायद बनाने लग जाएंगे लोग इसके रिगार्डिंग, लेकिन ये आपने ना कभी सुना होगा, ना ये आपके दिमाग में आया होगा। इसको आप फॉलो तो कर रहे होंगे डेली बेसिस पे, बट सिर्फ मैं एक घंटे की बात कर रहा हूँ और एक घंटे में कैसे आपने उन एक्टिविटीज़ को फॉलो करना है जो मैं आपको बोलूँगा और अपना टाइम को कैसे मैनेज करना है। लेट्स गेट स्टार्टेड, ठीक है। चलिए देखो, सबसे पहले मैं बात करता हूँ, मैं, मैंने सिर्फ एग्जाम के जो की पॉइंट्स हैं उनको ध्यान में रखा, जो कि आई एम नॉट सेइंग कि सिर्फ एक घंटे से आप एग्जाम क्लियर कर दोगे, बट एक घंटा आपकी जो एग्जिस्टिंग प्रिपरेशन है उसमें एक वैल्यू ऐड कर देगी, ठीक है। कुछ नहीं करना है, तीन चीज़ें आपने करनी है। मैं अब आपको बताता हूँ, एक घंटे को ब्रेक करके मैं बताता हूँ, चाहे कुछ भी हो जाए प्लीज़ ये जो एक्टिविटी मैं आपको बता रहा हूँ इसको फॉलो करिएगा। एक हफ्ते अप्लाई कर दो अपने प्रिपरेशन में, एक हफ्ते, सिर्फ एक हफ्ते कर लो, आपको चेंज नजर आ जाएगा और फिर you will continue this till your exam, ठीक है। प्रीलिम्स तक करना है इसको स्पेशली, और ये ज़्यादा हेल्पफुल होगा 2023 एस्पिरेंट्स के लिए, स्पेशली जिन्होंने थोड़ा बहुत पढ़ाई कर रखी है, जो एकदम कंप्लीट बिगनर्स हैं, आप लोग इसको सुन सकते हो। और जब आपकी थोड़ा सा you know basics cover हो जाएंगे, then you can apply this thing in your preparation, ठीक है। सीधे स्टार्ट करते हैं, बहुत शॉर्ट वीडियो रखूंगा। एक घंटा है, देखो सबसे पहले आपने कुछ नहीं करना है, एक घंटा जो आपने मुझे दिया है इस एक घंटे की मैं बात कर रहा हूँ, बाकी जो आप throughout the you know day कर रहे हो वो आपकी मर्जी है, मैं उस पर कुछ नहीं बात करूंगा। Current affair, optional, whatever you are doing do it, मैं उसके रिगार्डिंग कुछ नहीं बात कर रहा हूँ। मैं बस कह रहा हूँ एक घंटा मेरे को दे दो, चाहे सुबह उठने के बाद या दिन में या शाम को, बस बोल दो कि भाई एक घंटा Shashank Sajwan के नाम, ठीक है। थोड़ा फनी लग रहा है but trust me this is one of the best method, ठीक है। देखो एक घंटा है, सबसे पहले आपने क्या करना है, इसमें आपको कम से कम तीन रजिस्टर चाहिए होंगे, ठीक है। तीन सेपरेट रजिस्टर आपके पास होने चाहिए। आ, मार्केट जाना कल और तीन रजिस्टर बाय कर लेना, अगर हैं अपने आपके पास ऑलरेडी तीन रजिस्टर्स तो ठीक है, उन्हीं में इन चीज़ों को अप्लाई करना। सबसे पहला आपने क्या काम है, टाइमर लगा देना, टाइमर लगा देना और ये एक्टिविटी सिर्फ एक घंटे की होनी चाहिए। सबसे पहला काम आपने जो करना है, आप जो न्यूज़पेपर के नोट्स हम डालते हैं डेली बेसिस पे, ठीक है, सबसे पहले उन न्यूज़पेपर के नोट्स को आपको सिर्फ 10 मिनट में कंप्लीट करना है। 10 मिनट में आपने गो थ्रू करना है, पढ़ना है, जो भी आप 10 मिनट में गेन कर सकते हो वो करना है। और बाकी के जो 5 मिनट हैं, उन 5 मिनट में आपने जो आर्टिकल्स हम पोस्ट करते हैं न्यूज़पेपर के, एक एक या दो दो जो भी आपको काम की चीज़ लगती है, फैक्चुअल हो गई या थोड़ी कंसेप्चुअल हो गई या कोई सब्जेक्टिव कोई इशू हो गया, वो किस चीज़ से रिलेटेड है, उसको आपने नोट डाउन कर देना है अपने एक रजिस्टर में। तो if I say that means you have to make your simple notes. अगर मैं लेंथ की बात करता हूँ, आधे पन्ने से ज़्यादा नहीं बनना चाहिए। 5 मिनट लगेंगे, that will be more than sufficient. 10 minute में आप रीड इजीली कर लोगे, ठीक है, 5 मिनट में वैसे इजीली रीड हो जाते हैं। भाई अगर आप रटने वाले हिसाब से रीड करोगे तब तो आपको आधे घंटे लग जाएंगे, बट चीज़ें रटनी नहीं है। You don't have to memorize things, you just have go you just have to go through the things, right. एक बार आप गो थ्रू करोगे 10 मिनट सफिशियंट है। 5 मिनट में आपने जो भी की पॉइंट्स आपको लगते हैं, भाई फैक्चुअल होगी, कोई आर्टिकल दिख गया, कोई अमेंडमेंट दिख गया, इकोनॉमी का कोई कंसेप्ट दिख गया, एनवायरनमेंट से रिलेटेड कोई स्पीशी जो नहीं फाउंड हो गई, इस तरह की जो फैक्चुअल चीज़ है वो लिख देना। और अगर थोड़ा सा कुछ आपको लगता है कि भाई जैसे इशू आता है, है ना, इंडिया चाइना इशू हो गया या इंटरनेशनल कोई इशू चल रहा है, उसको एक दो लाइन में लिख दो कि भाई this is issue is about this thing, खत्म। 15 मिनट, बस 15 मिनट देने इस एक्टिविटी में। इसके बाद दूसरा काम आपने क्या करना है, डेली बेसिस पे ये एक्टिविटी आपने करनी है मंडे टू फ्राइडे। एक घंटा मुझे आपका डेली चाहिए, बट ये एक्टिविटी आपने करनी है Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Saturday Sunday में क्या करना है मैं बताऊंगा। हाँ, न्यूज़पेपर के रिगार्डिंग जो न्यूज़पेपर का जो लिंक है, मतलब ग्रुप का Telegram का लिंक है, वो मैं डिस्क्रिप्शन पे डाल दूंगा, आप वहां से ज्वाइन कर लीजिएगा। दूसरी चीज़ जो आपने करनी है वो आपने करनी है कि previous year questions daily basis पे सिर्फ 10 सॉल्व करने हैं। मतलब जो आप बाकी कर रहे हो वो तो करो अपने हिसाब से, मैं उनके उनके साथ मैं इंटीग्रेट नहीं कर रहा इस चीज़ को, मैं सिर्फ कह रहा हूँ 10 एमसीक्यूज आपने डेली बेसिस पे सॉल्व करने हैं। 10, अब इसको आपने सब्जेक्ट वाइज डिवाइड कर देना है। एक दिन आपने पॉलिटी करा, एक दिन आपने इकोनॉमी करा, एक दिन आपने हिस्ट्री करा, एक दिन आपने ज्योग्राफी करा और पांचवें दिन आपने एनवायरनमेंट करना है। That is it, you just have to touch the 5 subjects, बाकियों को अभी छोड़ दो, ठीक है। मेरे टाइम के अकॉर्डिंगली मैं बता रहा हूँ। तो जैसे आपने मंडे है, मंडे को आपने पाँच दस पॉलिटी के एमसीक्यूज उठाए, उनको प्रैक्टिस करना है, सॉल्व करना है। उसके बाद Tuesday, Wednesday, Thursday and so on, economy, history, geography. लेकिन अब इसको आपने टाइम देना है 25 मिनट। इस एक्टिविटी को आपने टाइम देना है 25 मिनट, जो ये एमसीक्यूज वाला है, प्रीलिम्स एमसीक्यूज, ठीक है। अब जैसे एग्जांपल के तौर पे 15 मिनट में आपने चीज़ों को सॉल्व करना है। 15 minute are more than sufficient for 10 question और स्पीड इतनी आपने रखनी है। सॉल्व करने की कोशिश करनी है, अगर सॉल्व नहीं हो रहे हैं कोई दिक्कत नहीं है, देख लो, लगाने की कोशिश करो, नहीं आ रहा तो उसके आंसर देख लो। दूसरी चीज़ आपने क्या करनी है, जो आपके पास 10 मिनट बचते हैं, उन 10 मिनट में आपने जो भी प्रीलिम्स में चीज़ें आपको दिखती हैं उसके भी आपने एक एक लाइन में शॉर्ट नोट्स बनाने हैं। Now this is very important. Example के तौर पे पॉलिटी में आपने देखा कोई आर्टिकल आ गया है, उसका लिख दो आर्टिकल क्या है। कोई एक्सेप्शन स्टेटमेंट आ गई है प्रेसिडेंट से रिगार्डिंग, मनी बिल से रिगार्डिंग, पार्लियामेंट्री कमेटी से रिगार्डिंग, कॉम्पोजिशन मेंबर्स की, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी, नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल, जो भी चीज़ आपको दिखती है, ज़्यादा एक्स्ट्रा नहीं जाना है, उसको नोट डाउन कर दो। ऑप्शन में कुछ काम का लिखता है उसको नोट डाउन कर दो, ठीक है। ये एक्टिविटी 25 मिनट में हो जाएगी। तो 25 मिनट इस एक्टिविटी के एमसीक्यूज वाली के, इससे पहले न्यूज़पेपर जो एक्टिविटी थी वो 15 मिनट, टोटल 40 मिनट्स हो गए। तीसरी एक्टिविटी जो आपने करनी है, तीसरी एक्टिविटी है वो है मेंस के दो क्वेश्चन आपने डेली बेसिस पे देखने हैं और एनालाइज करना है। सॉल्व नहीं करना है, आंसर राइटिंग नहीं करनी है। Again I am telling you, you don't have to do answer writing, आपने एनालिसिस करना है। एनालिसिस करना बहुत टफ नहीं होता है, आसान होता है। एनालिसिस का मतलब ये होता है, जो क्वेश्चन एग्जाम्पल के तौर पे पहले मैं बता देता हूँ, इसमें आपने क्या करना है, एक दिन आप जी एस वन उठाओगे तो मैं रिकमेंड करूँगा, जैसे जब आप ये पॉलिटी उठा रहे हो तब जी एस टू उठाओ, इकोनॉमी उठाओगे तो जी एस थ्री उठाओ, हिस्ट्री ज्योग्राफी है तो जी एस वन को उठाओ, एंड पाँचवें वाले पे डे पे जब एनवायरनमेंट उठाते हो उस दिन हम एथिक्स का उठा सकते हैं। Ethics is not compulsory for now, तो I would say आप जी एस थ्री उठा दो, तो यानी दो दिन जी एस थ्री, दो दिन जी एस वन और एक दिन G S two. What you have to do इसकी डेली बेस पे आपने सिर्फ दो क्वेश्चन पिक करने हैं। मोस्टली वो जो आपने पढ़ रखे हैं, जो आपको आते हैं, या जो थोड़ा सा आपको लगता है अरे न्यूज़ में बहुत बार दिख रहा है ये चीज़ को, है ना, उसको आप उठाओ। पहले आपने रीडिंग मान ली क्वेश्चंस की, भाई पहले आपने यहाँ पे एनालिसिस, एनालिसिस करना है। देखो आंसर राइटिंग का ये बहुत ही एक अच्छा मेथड होता है। आ, इसमें जब आप क्वेश्चन पढ़ोगे, देखो तरीका क्या होता है, एक क्वेश्चन आपने पढ़ा, क्वेश्चन में आपने कीवर्ड को ढूंढा कि भाई इस क्वेश्चन में कीवर्ड क्या है, उसके बाद आपने उस कीवर्ड का इंट्रोडक्शन, आंसर में आप देख लोगे कि भाई इंट्रोडक्शन में आ, उस कीवर्ड को डिफाइन किया गया है, उस कीवर्ड के अलग-अलग जो डायमेंशंस हैं उनको ब्रेक करके बॉडी में ऐड किया गया है और उस कीवर्ड से कंक्लूजन लिखा है, एक पॉजिटिव नोट पे एंड कर दिया है, या, या फिर समराइज कर दिया जो भी कहा था। ये हमेशा हर, हर एक आंसर राइटिंग क्वेश्चन का you know answer का एक फॉर्मेट होता है। आपने फॉर्मेट नहीं लिखना है, आपने समझना है, ठीक है। दो चीज़ें आप कर सकते हो यहाँ पे। पहली चीज़, जो क्वेश्चन आ रखा है तो हर क्वेश्चन, ज़्यादातर जो क्वेश्चन है इशू बेस्ड होते हैं। अगर आप P Y Q go through करोगे अच्छे से मेंस के या प्रीलिम्स के, आपको इश्यूज बहुत रिपीट दिखेंगे, है ना। वुमन वाला हो गया, आपका गांधी जी हो गए, गांधी जी के प्रिंसिपल्स हो गए, क्लाइमेट चेंज हो गया, पॉल्यूशन हो गया, ठीक है, बायोडाइवर्सिटी हो गया, कोरल रीफ्स हो गए, है ना। इस तरीके मतलब बहुत सारे इश्यूज हैं, ज़्यादा नहीं तो 25% तो मिनिमम ऐसे टॉपिक्स हैं जो हर साल रिपीट होते रहते हैं। तो अब आपने करना क्या है, एक क्वेश्चन का आप ज़्यादा से ज़्यादा की पॉइंट्स लिख सकते हो, है ना। मान लीजिए कि जैसे एग्जाम्पल के तौर पे आपको देता हूँ कि जैसे क्वेश्चन आया था पास्ट में कि हाँ भाई जो गांधी जी के जो प्रिंसिपल्स हैं, जो उनकी फिलॉसफी है, तो आज की डेट में भी वो उनका क्या सिग्निफिकेंस है। तो अब इसके आप एक शॉर्ट आधे पेज का एक फ्रेमवर्क रेडी कर सकते हो कि हाँ भाई गांधी जी का पहले इंट्रोडक्शन दे दिया, उसके बाद उनके क्या क्या प्रिंसिपल या उनके क्या थॉट्स थे, उनके क्या सिग्निफिकेंस है, एक एक दो दो लाइन में लिख दिया, तो आपकी बॉडी एक रेडी हो गई है in just fifty word you have to write. इससे क्या होगा, जो क्वेश्चन है उसका आपको फ्रेमवर्क रेडी हो गया, हर एक क्वेश्चन का फ्रेमवर्क रेडी हो गया, और कल को अगर सेम थीम से क्वेश्चन आता है तो it will be very easy for you, क्योंकि आपका कंटेंट रेडी हो रहा है। दो क्वेश्चन आपने करने हैं, पढ़ने में मुश्किल से आपको लगेगा दस पंद्रह मिनट लग सकते हैं, और अगर इसको आप जल्दी लिखोगे तो पाँच मिनट में आप लिख दोगे।
ये पूरी एक्टिविटी एक घंटे में कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। तो अगेन आई विल रिपीट, पहली एक्टिविटी न्यूज़पेपर के जो नोट्स हम डालते हैं दस मिनट में पढ़ो, बहुत ही एक एक लाइन में दो दो लाइन में लिख दो, पंद्रह मिनट। उसके बाद दस एम सी क्यूज डेली बेस पे करो, पंद्रह मिनट लगेंगे और दस मिनट में उसके शॉर्ट नोट्स एक एक दो दो लाइन के नोट्स रेडी करो, फैक्चुअल टाइप वन लाइनर, पच्चीस मिनट इसमें लग जाएंगे, twenty five plus forty, twenty five plus fifteen forty minutes हो गए, प्लस ट्वेंटी मिनट्स की ये जो मेंस आंसर राइटिंग वाली जो एक्सरसाइज मैंने आपको दी मेंस पी वाई क्यू स्पेशली, ये हो गया ट्वेंटी मिनट्स। तो ये हो गया total one hour and that is it, that is the one hour that I need from you. और ये चीज़ आपने रेगुलर बेस पे करनी है, चाहे कुछ हो ना हो, चाहे आपका स्टैटिक हो ना हो, चाहे आपकी मंथली मैगजीन करंट अफेयर हो ना हो, चाहे ऑप्शनल हो ना हो, बट कोशिश करिएगा जो ये एक घंटे में मैंने जो चीज़ आपको कही है प्लीज़ इसको कर लेना। अब इसके फ़ायदे क्या है, कुछ हो ना हो आपका थोड़ा बहुत करंट अफेयर जो इंपॉर्टेंट है वो तो कवर हो रहा है, पहली चीज़। आपके नोट्स रेडी हो रहे हैं जो आपको प्रीलिम से पहले एंड मोमेंट पे रिवीजन में हेल्प करेंगे। तीसरी चीज़, आप प्रैक्टिस कर रहे हो, you are practising every day, हर हर दिन आप प्रैक्टिस कर रहे हो ना यार एमसीक्यूज की, और साथ ही साथ you are also going through the PYQ, सोने पे सुहागा। और लास्ट में पॉइंट आता है मेंस। भाई आंसर राइटिंग के लिए बहुत डरते हैं, क्या करें कैसे करें, मेंस होता है वो भी आप कर रहे हो, तो एक घंटे में you are just targeting the core of UPSC exam, ठीक है। और पांच दिन आपने ये करना है। छठे दिन आपने क्या करना है, छठे दिन जो आपने करंट अफेयर के जो नोट्स बनाए थे शॉर्ट, उसको रिवाइज करना है, दैट्स इट. पांच दिन जो आपने करंट अफेयर के जो नोट्स बनाए थे उसको रिवाइज करना है। देखो संडे को हम पोस्ट नहीं करते हैं, सैटरडे वाले को एडजस्ट कर देना, सैटरडे वाले को एडजस्ट कर देना इन पाँच दिनों में। और सैटरडे को आप चाहो तो पंद्रह मिनट में आप रिवाइज वो नोट्स भी लिख सकते हो सैटरडे वाले, और बाकी जो भी आपने मंडे टू सैटरडे नोट्स बनाए हैं करंट अफेयर के उसको रिवाइज करो। सिर्फ एक घंटा आपने टाइम देना है, you have to set the timer and you have to complete within the time limit. Sunday को क्या करना है, संडे को जो आपने प्रीलिम्स और मेंस के जो अपने शॉर्ट नोट्स या फ्रेमवर्क रेडी किए थे, वन लाइनर बनाए थे, you just have to revise this and that is the one hour I want from your side. और ये जो आपके शॉर्ट नोट्स बन रहे हैं, जो रेडी हो रहे हैं, प्रीलिम्स से पहले कुछ काम आए ना, ये नोट्स आपके काम आएंगे। आज भी मेरी बात लिख लो, सुन लो। अभी लग रहा होगा कि यार इसे क्या ही हो जाएगा, छोटी छोटी चीज़ें जब आप करोगे ना तो एकदम से आपको रिजल्ट नहीं दिखता है, और हम तब डिमोटिवेट हो जाते हैं कि यार रिजल्ट तो कुछ दिख नहीं रहा है। ऐसे नहीं दिखता है रिजल्ट। एक्चुअली में जब आप एग्जाम में एग्जामिनेशन you know centre में होंगे, जब आप एग्जाम लिखोगे या जब आप प्रैक्टिस करोगे, तब आपको तब आपको चेंज नज़र आएगा। तो ऐसे नहीं नज़र आता ये चेंज कि भाई मैंने एक हफ्ता कर लिया चेंज नहीं नज़र आ रहा। वो चीज़ें आप आपका दिमाग धीरे धीरे इवॉल्व होता रहता है, स्किल को गेन करता रहता है। ये एक्टिविटी बहुत बहुत असर, असरदार है, तो प्लीज़ अगर हो सके तो इसको फॉलो करिएगा। And in just four months, four months तो बहुत दूर की बात है, एक हफ्ते में आपको चेंज दिखेगा and you will be progressing exponentially, ठीक है। तो ये चीज़ है, प्लीज़ इसको फॉलो करिएगा। एंड ऐसे ही मैं uh, बहुत सारी चीज़ें टाइम टू टाइम लाता रहूँगा, क्योंकि एग्जाम नज़दीक है तो पैनिक हो जाते हैं स्टूडेंट्स। स्ट्रेटेजी वीडियोस को थोड़ा कम देखिएगा और थोड़ा सा जो प्रैक्टिकल चीज़ें हैं जिनको अप्लाई कर सकते हैं लाइफ में, प्रिपरेशन में, उनको ऐड करिएगा, ठीक है। तो that's all from my side. बताइएगा कमेंट करके कि कुछ टाइम बाद जब ये एक्सरसाइज आप फॉलो करोगे कैसा फील हो रहा है। मान लीजिए आप नोट्स बनाते हो, मुझे भी शो कर सकते हो, Telegram पे मुझे सेंड कर सकते हो, या फिर मोस्टली Telegram पे आप सेंड कर सकते हो, तो अगर कभी बनाते हो तो you can show me also, ठीक है। So that's all from my side guys, so thank you so much and have a good day.